3, 2, 1, Start हेलो दोस्ते बफिर से इस लोगडाउन में और रमजान के महिने में एक निव रेसिपी लेकर के आचकर हूं हेलो गाई जबा फिर से इस लोगडाउन में और रमजान के महिने में एक निव रेसिपी लेकर के आच चुका हूं तो आप सभी लोगोंने समोसा तो बहुत बार नाम सुना होगा और खाया भी बहुत बार होगा लेकिन जो नॉर्मल मार्किट में समोसा मिलता है वो ट्राइंगल शेप में होता है लेकिन मैं बनाने वाला हूं समोसा पोठली शेप में और comment आप लोग नहीं करते हैं, comment जरूर किया करिए कि और क्या बनाया जा क्योंकि lockdown चला, lockdown के बाद मैं कोई recipe की वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ, तो भाई Instagram पे भी follow करिएगा, तो चलिए start करते हैं, बनाना और बनाने के लिकिन किन चीजों की जरुवत होती हो, सब आप इस वीडियो में देखने वाले हो, सबसे पहले आलू बॉइल किया है, फिर छील करके मैश कर लिया है, और यह मैदा जिसमें कलानजी डाला है, और इसमें थोड़ा तेल डाल करके अच्छे से पानी थोड़ा थोड़ा डालके गूंड लेंगे, ये है खड़ा जीरा और ये काली मिर्श का पॉडर है और ये चाट मसाला और ये लाल मिर्श पॉडर धनिया पॉडर हल्दी नमक और ये जीरा पॉडर है और चोटे चोटे पीसेज में मिर्शे को काट लिया है और ये चोटे चोटे पीसेज में हम लोग ने प्यास को काटा है और ये कद्दू कश किया है पत्ता गुबी को और ये रहा तेल हमारा मैदा गुन चुका है और अब बनाऊंगा समोसे का स्टफिंग हमारा पैन गर्म हो चुका है और अब इसमें एड़ करेंगे रिफाइन ओयल अब इसमें डालेंगे प्याज फिर खड़ा मिर्चा करश इसमें पुका है और अब एल समय करते है और अब पहलों 홉 तब है नहीं है और शुका है और अब च пять बारों है और बनाऊंगे नहीं फ़र धंगें वकार खरो है और लाग है और स्थम्राकश्ड़ यह हमारी मैदे की लोईयां बन चुकी है अब इसको बेलेंगे और देखिए आगे क्या होता है अब बारी है लोई को बेलने की इसको अच्छे से बेलेंगे इदम गोल शेप में अब बारी है झाल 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 तो दोस्तों हमारा बन के त्यार हो चुका है अलू पोटली समोसा और दिखने में देखि annat कैसा इसका शेप इदम पोटली जैसा है और इसे मैंने फ्रस टाय्म बनायता समोसा ही मैंने फ्रस टाय्म बनायता इसलिए जादा अच्छा भी नहीं हुआ ज्यादा बुरा भी नहीं हुआ इसका शेप तो भाई अब इसके बात करते हैं कि इसकी स्टफिंग के बारे में तो आप देखें स्टफिंग इसकी कैसी हुई है तो आपने स्टफिंग देखा और अब बारी इसे टेस्ट करने की और टेस्ट करके बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है तो अब इसको टेस्ट करके बताते हैं कि इसका टेस्ट कैसा हुआ इसका टेस्ट जो है वो काफी अच्छा हुआ है लेकिन थोड़ा स्पाइसी है और जो, इसके उपर की जो लेयर है ना, वो काफी क्रिस्पी है और जो अंदर जो, आलू जो में सारे मसाले जो मिक्स हुए है उसका जो टेस्ट आ रहा है, वो कमाल का रहा है, लाजवाब टेस्ट आ रहा है तो आज के लिए बस इतना ही आपको हमारे अलू पोटली समोसे की रेसिपी कैसी लगी बताईए कमेंट में और क्या क्या चीज बनाएजा इस रमजान में और लॉक डाउन में वो सब आप कमेंट में बताईए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिएगा साथ ही बे ला कि अजया झाल को